जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं defencive offence और मैं हूं मेजर गौरव आर्या। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना कभी मत भूलिएगा। तो आखिरकार चीन वापस चला गया। ये बात हमने defencive offence के एक पुराने वीडियो में भी बोली थी और हमने बोला था कि ये चीन चला जाएगा वापस। हमने बोला 15-20 दिन की बात है, तो थोड़ा 8-10 दिन हमारा ऊपर नीचे हो गया, उसके लिए क्षमा। लेकिन चीन अब वापस जा चुका है। हमें पता था चीन वापस जाएगा और आज मैं बताता हूं कि चीन वापस क्यों गया और आगे चीन क्या करने वाला है और भारत को क्या करना चाहिए। दोस्तों, पहली बात, जो तीन चार फैक्टर्स हैं, जो तीन चार कारण हैं, वो हमें कभी नहीं भूलने चाहिए। एक तो गलवान घाटी की फ्लडिंग, यानी कि गलवान घाटी में गलवान रिवर जो है it is in spate, वो सालाना उसका प्रोग्राम रहता है, पानी ऊपर आ जाता है। तो जहां पे चीनी हैं वहां पे गलवान घाटी में फ्लडिंग हुई है। तो गलवान से तो चले गए, लेकिन फिर पेंगोंगसो से और मुख्तलिफ एरियाज से चीनी वापस क्यों गए, उसमें भी तीन चार बातें सामने आती हैं। पहली चीज, भारतीय सेना जो वहां पे अड़ी रही, चाइनीज आर्मी जो आई थी पीएलए, उसको कभी ये दिमाग में उन्होंने तसव्वुर नहीं करा था, कभी सोचा नहीं था कि इंडियन आर्मी से उनको इतना करारा जवाब मिलेगा। ये बात सच है, उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं करा था, क्योंकि उनकी आदत है कि जहां पे भी चाइनीज आर्मी जाती है तो लोग खौफजदा हो जाते हैं, लोग परेशान हो जाते हैं कि साहब चीनी आ गए, चीनी आ गए। तो यहां पे ऐसा कुछ था नहीं, nobody is impressed with the Chinese. तो फिर चीनी आर्मी पीछे हटी, पहला कारण। दूसरी चीज, जो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी गए वहां पे लेह में और नीमू गए और भी आगे गए, और उन्होंने जो वहां पे स्पीचेस दी हैं, जो उन्होंने वहां पे लोगों को एड्रेस करा है, जो लोगों से बात करी है, फौजियों से मिले हैं, जो जिन फौजियों को चोट लगी थी खासतौर से गलवान में और पेंगोंगसो की झड़प जो हुई थी उसमें जो चोट लगी थी सबको मिले। और उससे क्या हुआ कि एक मैसेज, अनइक्विवोकल मैसेज, एक स्ट्रॉन्ग मैसेज, एक ताकतवर शक्तिशाली मैसेज पूरी दुनिया को गया कि भारत का प्रधानमंत्री ladhakh में है, चीन का शी जिनपिंग कहां है। तीसरी बात, चीन के अंदर उथल पुथल, बहुत ज्यादा उथल पुथल चीन में। हमने अपने फौजियों को आदर सत्कार दिया जिनका देहांत हुआ था, जो वीरगति को प्राप्त हुए थे, हमने पब्लिकली एक्नॉलेज करा, हमने माना कि हाँ हमारे फौजी जो हैं वीरगति को प्राप्त हुए हैं। हर जगह उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, हर जगह उनको इज्जत दी गई, पूरे गांव के गांव, शहर के शहर आए उनको अलविदा कहने के लिए। चाइना में इस बात का बहुत रोष है, बहुत गुस्सा है। जो पीएलए है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी, जो चीनी फौज है, उसके जो वेटरन्स हैं, जो एक्स सर्विसमैन है, रिटायर्ड पूर्व सैनिक, उनके अंदर बहुत गुस्सा है कि साहब अगर भारत अपने फौजियों को इतनी इज्जत दे सकता है तो हम लोग क्यों नहीं दे सकते। इसके ऊपर एक वॉशिंगटन टाइम्स का आर्टिकल भी है और ये आर्टिकल हम आपको दिखा रहे हैं। ये ये वॉशिंगटन टाइम्स का आर्टिकल जो है ये एक चीनी ने ही लिखा है, और वो चाइनीज जिसके फादर पहले चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के एक सीनियर मेंबर भी थे, तो उन्होंने ये आर्टिकल लिखा है और ये कहते हैं कि साहब चाइना में बहुत इसको लेके रोष है, ख़ास तौर से जो उनके पूर्व सैनिक हैं, कि भारत जब अपने जो वीरगति को प्राप्त हुए, जो शहीद थे, उनको इतनी इज्जत दे सकता है तो हम क्यों नहीं दे सकते। चौथी बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि भारत की कूटनीति, भारत की पॉलिटिकल will और दुनिया भर ने जो एक साथ जुड़ गई दुनिया, और अमेरिका को छोड़िए ना, अमेरिका और जर्मनी ये सब बड़े बड़े अमीर मुल्क हैं, बर्मा जैसा मुल्क जो इतना सा छोटा सा मुल्क है और ना के बराबर उसकी पॉपुलेशन है, कोई वसाइल नहीं है उसके पास, कोई कोई रिसोर्सेज नहीं है उसके पास, वो बर्मा, उसने भी चीन को आंखें दिखाई हैं। उसने ये बोला है कि आप हमारी ज़मीन घेरने की कोशिश ना करें और जो हमारे रिबेल्स हैं, जो हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं, उनको आप हथियार देना बंद करें। तो कोई भी ये सोच नहीं सकता था दोस्तों कि आज से डेढ़ दो महीना पहले, तीन महीना पहले किसी को ये ख्याल भी नहीं आया था कि चीन के खिलाफ कुछ बोले। ये सब भारत ने शुरुआत करी है। And I think for that alone the nation, the entire 130 crore population of India deserves a huge round of applause and congratulations. आपने वो कर दिखाया है जो किसी ने नहीं करा, और आपने सबसे बड़ी बात यह करी है कि आपने उस दरवाजे में, जो दरवाज़ा बंद था, लोहे का दरवाज़ा, आपने उस दरवाजे को खोला और उसमें अपना पैर अड़ा दिया। अब अमेरिका ने जो भी करा है, अमेरिका ने वो आपके बाद ही करा है, आपके मतलब भारत के बाद करा है। आप देखिए, अब अमेरिका ने भेजे वहां पे बी फिफ्टी टू बॉम्बर्स, अमेरिका ने भेजे अपने यूएसएस रोनाल्ड रीगन जो उनका एयरक्राफ्ट कैरियर है, यूएसएस रोजवेल्ट भी है पीछे, फिर आगे यूएसएस निमिट्स है, तो कैरियर चलता है तो कैरियर ग्रुप चलता है एक पूरा, तो ये सब भेजा वहां पे। उसके अलावा इंडियन नेवी एक्सरसाइजेस कर रही है, मैं साउथ चाइना सी और उसके एरिया की बात कर रहा हूँ। इंडियन नेवी ने एक एग्रेसिव पॉस्चर इख्तियार कर लिया है, ऑस्ट्रेलियन नेवी बाहर निकल गई है, जापानीज नेवी बाहर निकल गई है। तो क्वाड जिसको हम कहते हैं, यानी कि इंडिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान, ये सब मिल गए हैं, पूरी दुनिया एकत्रित हो गई है, मिल गई है चीन के खिलाफ, और ये शुरुआत करी थी भारत ने। अब आखिरी पॉइंट आते हैं, जो ऐप्स जो थे ना, चाइनीज ऐप्स, 59 चाइनीज ऐप्स जो हमने हमने वीडियो भी बनाया था इसके ऊपर, लेकिन इसमें चाइना को खतरा क्या है? लोग कहते हैं साहब ये तो कोई बात नहीं है, आपने चीनी ऐप्स जो है, मोबाइल फ़ोन ऐप्स, आपने वो आपने बैन कर दिए तो कौन सा इसमें तीर मार दिया? मैं बताता हूं तीर की क्या बात है। कल का स्टेटमेंट है माइक पॉम्पियो का। माइक पॉम्पियो साहब ये कहते हैं, जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है अमेरिका का, माइक पॉम्पियो ने बोला है कि हम भी इन ऐप्स को बैन करने की सोच रहे हैं। भारत ने बैन कर दिए, अमेरिका सोच रहा है, जो अमेरिका सोचता है वो यूरोप सोचता है। आप समझिए, जिस चीज पे, जिन ऐप्स के बलबूते पे चाइना पूरे दुनिया में, पूरे विश्व में सॉफ्टवेयर और मोबाइल फोन ऐप्स का एक अपना वर्चस्व कायम करने की कोशिश कर रहा था, उसकी टांगें तोड़ दी भारत ने। तो भारत के ऐप बैन करने के बाद एक प्रेसिडेंस, जिसको वकील, वकील, वकीलों से बात करेंगे वो बताएंगे, प्रेसिडेंस होता है लॉ में कि पहले अगर कुछ हुआ है तो उसका हवाला दिया जाता है कि साहब पहले भी तो हुआ था ये, इसलिए हो रहा है। तो वकील और जज होते हैं उसका हवाला देते हैं प्रेसिडेंस का। इंडिया ने उसी प्रकार से प्रेसिडेंट सेट कर दिया। बिलियंस ऑफ डॉलर्स, अरबों डॉलर उनके वैल्यूएशन के खत्म हो गए। ये चाइनीज मार्केट को इतनी मार लगी है, जिस दिन अमेरिका ने फॉलो सूट करा, अमेरिका बोल चुका है कि हम कर देंगे, माइक पॉम्पियो ने बोल दिया है, माइक पॉम्पियो ने अगर करवा दिया अमेरिका में और यूरोप ने कर दिया, ये चाइनीज कंपनियां बर्बाद हो जाएंगी और लाखों चाइनीज, लाखों दर लाखों चाइनीज बेरोजगार हो जाएंगे, इनकी कंपनियां बंद हो जाएंगी। क्योंकि चीन का मार्केट बहुत बड़ा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन हर एक कंपनी वैल्यूएशन के हिसाब से जो गेम खेलती है, जो कहती है कि हम कितना फैलेंगे, हमारा क्या इसमें ट्रैक्शन है, कितने लोगों ने ऐप डाउनलोड करा है, कितना ट्रैफिक है, वो फिर ट्रैफिक इनका सिर्फ महदूद रह जाएगा चाइना तक। अब साहब टिकटॉक बैन हुआ तो लोगों की दुकानें बंद हो गई। जो लोग वाहियात हेयर स्टाइल बना के नीले पीले बाल करके टिकटॉक के सामने ड्रामा करते थे वो अचानक बेरोजगार हो गए। अब वो इंडियन ऐप्स पे करें ना ये सब, किसने मना करा है? और जो लोग कह रहे हैं साहब कि टिकटॉक ने और चाइनीज़ कंपनीज ने जो प्रधानमंत्री पीएम केयर्स फंड में जो पैसा दिया था, तीस करोड़ इतने करोड़ दिए थे, वो चाइनीज़ पैसा था। साहब वो चाइनीज़ पैसा नहीं था, वो पैसा इंडिया से कमाया था, वो भारतीयों का पैसा है। वो वो मुनाफा कमाया था भारतीयों ने। जो ये लोग नीले पीले बाल करके टिक, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, टिकटॉक पे अच्छे लोग भी बहुत हैं, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कुछ लोगों ने हेटरेड भी फैलाया है, कुछ लोगों ने गलत बातें भी करी हैं टिकटॉक पे। मैं उनकी तरफ ये बात कह रहा हूँ, खासतौर से उन लोगों ने जिन्होंने नेगेटिव बातें करी हैं टिकटॉक पे, कि ये जो बात करते हैं साहब टिकटॉक का पैसा दिया, वो टिकटॉक का चाइनीज़ पैसा नहीं है, वो इंडियन पैसा है, वो भारत से कमाया है, भारत से प्रॉफिट कमाया, इसलिए उनकी चीख निकल रही है। क्यों Chinese ministry of external affairs ज़रूरी है कि साहब आपने ये कर दिया, वो कर दिया, बैन कर दिया हमारा? क्यों नहीं, हम बैन भी करेंगे, तुम्हारा पैसा भी लेंगे और तुम कुछ नहीं कर पाओगे। और ये वही लोग हैं जो कहते हैं कि साहब मुगल जो आए थे, मुगल ने आपको ताजमहल दिया। अच्छा एक और चीज़, मुगलों को ऐसा हीरो बना दिया इन लोगों ने जिसने असली काम करा था उसका कोई नाम नहीं लेता। एक राजा था, पठान था, उसका नाम था शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी ने ग्रैंड ट्रंक रोड बनाई, दस काम करे। शेरशाह सूरी को लोग भूल गए। मुगल, मुगलों ने क्या करा? मुगलों ने अय्याशियाँ करी। अरे उसने ताजमहल अपनी बीवी के लिए बनाया, तुम्हारे लिए मेरे लिए थोड़ा ना बनाया था। और ताजमहल बनाया, लोग कहते हैं साहब मुगल गए ताजमहल बनाया। एक मिनट, थोड़ा सा एक मिनट रुक के सोचिए। शेरशाह सूरी ने ग्रैंड ट्रंक रोड बनाई, शेरशाह सूरी ने लोगों की खिदमत करी, उसने एक्चुअल काम करा लोगों के लिए, उसका नाम कोई नहीं लेता। शेरशाह सूरी भी मुसलमान था, पठान था, उसने एक्चुअली काम करा है, उसका नाम कोई नहीं लेता, इतिहास उसको भूल गया है, क्योंकि सिर्फ कुछ पाँच छः सात साल उसने रूल करा था। मुगलों ने क्या करा, क्या ताजमहल बनाया। ताजमहल उसने अपनी बीवी के लिए बनाया, तुम्हारे मेरे लिए थोड़ा बनाया ताजमहल। और लोग कहते हैं साहब जो शाहजहां था साहब क्या दिलदार आदमी था, क्या दिलदार, वो पैसे किसके थे भाई?
ताजमहल बनाने के पैसे, शाहजहां ने क्या कोई मोबाइल फोन ऐप बनाया था टिकटॉक जैसा जिससे वो पैसे कमा रहा था? वो पैसे कहां से आए? जो आम जनता थी उस पर लगान लगाया, उस पर टैक्स लगाया और उस गरीब किसान का पैसा लेके उसने अपनी बीवी के लिए ताजमहल बनाया। अच्छा है, बहुत खूबसूरत है, चार बार मैं जा चुका हूं और मैं दस बार और जाऊंगा देखने के लिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है। हमारी हेरिटेज है, हमारे मुल्क का है ताजमहल, पर हमें सही कॉन्टेक्स्ट में चीजों को देखने की जरूरत है। मार्बल कहां से आया? मकराना से आया, राजस्थान से। कारीगर कौन थे? पैसा किसने दिया? तो मैं कह रहा हूं कि जो आप कहते हैं ना टिकटॉक, मैं टिकटॉक को और ये जो मॉन्यूमेंट्स हैं, मेडिवल मॉन्यूमेंट्स, इनको कंपेयर करो तो एक सही पर्सपेक्टिव होना चाहिए। अगर आप यही देखना चाहते हैं कि एक्चुअल किसी मुस्लिम रूलर ने कुछ कंट्रीब्यूशन करा है देश में सबसे ज्यादा, उसका नाम है शेरशाह सूरी। ये जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, ये तो ऐसे थे ये। इन्होंने सिर्फ अपने लिए करा, अपने बच्चों के लिए करा, बच्चों के लिए बच्चों को भी काटा इन्होंने और इनके बच्चों ने इनको काटा। असली हीरो शेरशाह सूरी था, उसको सब लोग भूल गए। तो यही हमारे देश की जो कहते हैं कि बदकिस्मती है कि जो असली लोग हैं उनको भूल जाते हैं और नकली चीनी माल जो है, ये सब चीनी माल है, शाहजहां, जहांगीर वगैरह, ये चाइनीज माल को याद करते हैं। They are like TikTok only. और ये बात आप समझ लीजिए, जो लोग कहते हैं ना साहब कि ये प्रधानमंत्री के पीएम केयर्स फंड में तीस करोड़ दे दी, वो यहाँ का पैसा है भाई, चाइना से कोई पैसा ला के दिया था उसने तीस करोड़, इंडियंस को इस्तेमाल कराए, लाखों करोड़ों इंडियंस यूज करते थे टिकटॉक और भी ऐप्स इनके। भारत से पैसा कमाया उन्होंने, भारत का पैसा भारत में दिया है। हमने बाहर से कोई बाहर से कोई चाइना ने एड नहीं दिया है, वो इंडिया का पैसा है, ये कभी ना भूलें आप। मैं उनको भी कुछ कहना चाहता हूं जो काफ़ी डिफेंस एनालिस्ट हैं और बड़े बड़े पत्रकार हैं, और उसमें से कुछ हमारे फौजी भाई भी हैं अनफॉर्चुनेटली, ये सब गलवान चला गया और इतनी ज़मीन घेर ली और उतनी ज़मीन घेर ली। एक बात बताइए, आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि वो बॉर्डर फिक्स नहीं है, वो इंटरनेशनल बॉर्डर तो है नहीं, वो परसेप्शनल है। Line of actual control is perceptional. China समझता है उसको बॉर्डर यहाँ पे, हम समझते हैं वहाँ पे, झड़प इसी बात की। इसीलिए तो चीन हर साल ऐसी बदमाशियां करता है। तो आप ये कह रहे हैं कि भारत की ज़मीन चीन ने हड़प ली, और वो बॉर्डर ऐसा भी नहीं था कि जिसके ऊपर यूनाइटेड नेशंस कुछ बात बोले, क्योंकि वो डिक्लेयर्ड बॉर्डर था ही नहीं। वो जो बॉर्डर था एलएसी, और अभी भी है, वो कोई वो कोई क्लियरली डिमार्केटेड बॉर्डर थोड़ा ना है। तो अब मेरा सवाल है उन लोगों से जो कह रहे थे सब ladhakh चला गया, गलवान चला गया, ये चला गया, वो चला गया, तो साहब हड़पी हुई जमीन कौन वापस करता है? चीन वापस गया क्यों? दो किलोमीटर वापस चला गया, अपने तंबू वंबू सब उखाड़ के चीन गायब हो गया, क्यों? कारण क्या था कि चीन वापस गया? सोचिए जरा।
सिर्फ ये कहना कि नहीं साहब ये कमज़ोर है वो कमज़ोर है। और आखिरी चीज़ इसमें ना, सिर्फ फौज का तो अव्वल काम था ही, हमारी फौज का बड़ा ज़बरदस्त इंडियन आर्मी ने काम करा है, इंडियन एयरफोर्स ने ज़बरदस्त काम करा है, और इंडियन नेवी ने जो कार्रवाई करी है, इंडियन नेवी का रोल बाद में एक दिन सामने ज़रूर आएगा इस पूरे गलवान में। और आप सोच रहे होंगे पहाड़ों में नेवी का क्या काम है साहब, असली में चाइना की ट्रेड जो है, Malacca Strait, South China Sea जो पूरी आती है, ये इसकी जिसको कहते हैं कि जगलर वेन है चाइना की, जगलर वेन है चाइना की है। अगर आपने इसको दबा दिया तो चाइना की चीख निकल जाएगी, और यही काम हुआ है। अब हमें यह काम करना चाहिए कि इस चीज़ को बरकरार रखना चाहिए प्रेशर। अगर हमने बरकरार नहीं रखा तो चीन वापस आएगा और चीन दोबारा यह गलवान करने की कोशिश करेगा। अभी चीन वहाँ पे जो है एक नाजुक स्थिति में है, पूरा ग्लोबल प्रेशर है, सब चढ़े हुए हैं चीन से, कोई पसंद नहीं कर रहा चीन को। चीन की रेपुटेशन बिल्कुल ज़मीन पे आ गई है, लोग सवाल पूछना शुरू कर दिया जो चीनी लोग हैं उन्होंने अपनी सरकार से, जो कि किसी को पॉसिबल नहीं लग रहा था। हांगकांग में अलग आग लगी है, ताइवान में अलग आग लगी है, तिब्बत वाले फिर जाग रहे हैं दोबारा, तो पूरी दुनिया चीन के पीछे पड़ी है। भारत को इस वक्त एक सख्त कदम उठाना चाहिए, और सख्त कदम ऐसा कि चाइना का जो आइसोलेशन बढ़ रहा है दुनिया में, इसका फ़ायदा उठा के चाइना का डिप्लोमेटिक आइसोलेशन, हमारा हर एक जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से मैं गुजारिश करूंगा कि हमारे जितने भी एम्बेसी, जितने भी हाई कमीशन हैं, वो जो टिबेटन रेफ्यूजीज़ हैं इंडिया में धर्मशाला में बैठे हैं उनको लेके, और जो और टिबेटन्स हैं, कुछ ladhakh में भी हैं टिबेटन्स, उनको लेके, इनमें जो एजुकेटेड है इनको सामने लेकर आएँ, ताइवानीज़ को सामने लेकर आएँ, आपके हांगकांग के सिटीजन हैं इनको सामने लेकर आएँ, और हर जगह प्रोजेक्ट करें इनको सबके सामने, और लोगों को दिखाएं कि चाइना जो है वो एक्चुअली अपने आप को कम्युनिस्ट बोले, और कम्युनिस्ट को तारीफ की बात नहीं है, गाली है कम्युनिस्ट भी, लेकिन वो एक्चुअली में एक फाशिस्ट स्टेट है, और फाशिस्ट से भी बुरा, it's a Nazi state, it's like Nazi Germany. Hitler के कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स याद है ना आपको? चीन ने तो वही करा। इनका जो कम्युनिस्ट स्टेट का फाउंडर है माओ त्से तुंग, उसने ढाई करोड़ चीनी मार दिए, और वो चीनी उसकी पूजा करते हैं। ढाई करोड़ चीनी उसने मरवा दिए, अपने खुद के बंदे उसी ने मरवा दिए, और उसकी पूजा करते हैं ये लोग। तो ये बात हमें समझनी पड़ेगी, चाइना को प्रेशर आप डालते रहें। जिसके भी ये लोग टीवी डिबेट में जो कहते हैं ना कि साहब you can't choose our neighbours, हम अपने पड़ोसी नहीं चुन सकते, ये उदासीन सोच अब नहीं चलेगी। नया भारत है, यहाँ पे उदासीन सोच चलेगी ही नहीं कि ये नहीं कर सकते वो क्यों नहीं कर सकते। हम ये नहीं कह रहे कि चाइना को आप बिल्कुल जिसको नेबर बदलने, चाइना तो एक लैंडमास है ना, आप उसको उठा के यूरोप पे थोड़ा ना डाल देंगे, वो तो रहेगा हमारा नेबर ही। लेकिन किस तरीके से नेबर रहेगा, चाइना अपनी औकात में रहे, और औकात में इस तरीके से रहेगा जब डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और मिलिट्री चारों तरफ से दबाव आएगा, जैसे कभी इंडिया ने करा है। आर्मी ने बहुत बढ़िया काम करा, एयरफोर्स नेवी ने बहुत शानदार काम करा, ladhakh के लोग डटे रहे, वहां पे पॉलिटिकल विल दिखाई। उसके बाद पॉलिटिकल विल की जब हम बात करते हैं तो हम डिप्लोमेसी से अलग नहीं कर सकते उसको। डिप्लोमेट्स ने हमारे दिन रात चौबीसों घंटे काम करा। फिर हमने जो इकोनॉमिक सैंक्शंस चाइना पे लगाए, उनके ऐप्स बैन करे, और भी सिर्फ ऐप्स बैन नहीं करे, जितनी भी चाइना की इन्वेस्टमेंट है इंडिया में, जो ख़ास तौर से इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में, everything is come under review. लोग चाइनीज़ सामान को बैन कर रहे हैं, लोग अपनी ज़िंदगियों से खुद वॉलंटरली बैन कर रहे हैं, कह रहे हैं साहब हम नहीं खरीदेंगे, लोग कर रहे हैं धीरे धीरे। तो इंडिया में भी इकोसिस्टम बनेगा। ये सब चीज़ें ज़रूरी है। आखिरी चीज़ मैं आपको ये कहना चाहूँगा, आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। आप में से जो बड़े लोग हैं, अमीर लोग हैं, जो विदेश जाते हैं, जो लंदन और यूएस जाते हैं घूमने के लिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार आप ताइवान ज़रूर जाएं। मैं यहाँ पे प्रॉमिस करता हूँ मैं ताइवान जाऊँगा घूमने के लिए, चाहे मैं तीन दिन के लिए जाऊँ, लेकिन मैं ताइवान ज़रूर जाऊँगा। इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो चाइना का दुश्मन है वो भारत का दोस्त है। हमें ये दिमाग में अपने डालना पड़ेगा। ताइवान इतना बढ़िया मुल्क है, वहाँ पे बीचेस हैं, वहाँ पे माउंटेन्स हैं, हाई टेक सोसाइटी है। आपको पता है जो एप्पल है वो अमेरिकन कंपनी है, लेकिन जो कंपनी उसको बनाती है, एप्पल के फ़ोन जो मैन्युफैक्चर करती है, फॉक्सकॉन है उस कंपनी का नाम, वो ताइवानीज कंपनी है। लोगों को गलत फहमी है कि चाइनीज़ कंपनी है। चाइनीज चाइनीज़ तो वो करते हैं कि जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग हम जिसको बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये आपने घर बनाया, आलीशान सा घर बनाया आपने, उसका आर्किटेक्ट अमेरिका है, उसका कॉन्ट्रैक्टर ताइवान है, और जो उसका मिस्त्री बेलदार वगैरह जो होते हैं वो चाइना है। तो चाइना को इग्नोर करें आप, गो टू ताइवान। मैं सबको ये इनकरेज करूंगा कि आप ताइवान जाएं, ताइवान की टूरिज्म बढ़ाएं, ताइवानीज़ को भारत बुलाएं, अपनी टूरिज्म बढ़ाएं। और ताइवान के साथ मैं सरकार से भी यही गुजारिश करूंगा कि ताइवान से हमारे रिश्ते बढ़ाएं, लोग जाएं वहाँ पे, फंक्शंस में जाएं, अटेंड करें, उनको इंडिया बुलाएं। ये चाइना की दुखती रग है और ताइवान और भारत दोनों चीन से परेशान है। खैर दुनिया परेशान है, ये अलहदा बात है कि पूरी दुनिया परेशान है, लेकिन let us start with Taiwan, let us support Taiwan, let us go to Taiwan, visit Taiwan. आप विजिट करेंगे, ताइवानीज़ बहुत बहादुर कौम है, बड़े अच्छे लोग हैं। और चाइना हर समय कहता है हम मिसाइल मार देंगे, अटैक कर देंगे। वो इतना छोटा सा देश है, वो पूरे चाइना के खिलाफ लड़ता है। तो हमें सपोर्ट करना चाहिए, हमें वियतनाम को सपोर्ट करना चाहिए, हमें ऐसे देशों को सपोर्ट करना चाहिए जो चाइना के खिलाफ खड़े हैं। बस मुझे आपसे इतना ही कहना था। ये यहाँ पे फ्लैग लगा है, देखिए आप, फ्री टिबेट का, और मैं तो फ्री टिबेट का एक बहुत बड़ा सपोर्टर हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप भी सपोर्ट करें, सोशल मीडिया पे फ्री टिबेट को सपोर्ट करें। वीगर मुसलमान हैं, उनके हक के लिए अपनी आवाज़ उठाएं। जो हांगकांग में प्रो डेमोक्रेसी मूवमेंट है उनके हक में आप सोशल मीडिया पे आवाज़ उठाएं और दुनिया भर में इसके बारे में पढ़ें और लोगों को एजुकेट करें, क्योंकि ये लड़ाई अगर आप सोचते हैं सिर्फ भारतीय सेना लड़ लेगी या मोदी जी लड़ लेंगे या फिर हमारे डिप्लोमेट्स लड़ लेंगे, ये नहीं होने वाला। ये लड़ाई 130 करोड़ हिंदुस्तानियों की है और 130 करोड़ हिंदुस्तानियों को बिल्कुल ऐसे होके, एकजुट होके ये लड़ाई लड़नी है, तभी चीन की टांग टूटेगी, तभी चीन सबक सीखेगा। जय हिंद।